हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है ऑल Education में। तो आज हम बात करें RRC East Coast Railway Bhubaneswar apprenticeship के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि इसका फ़र्स्ट merit list जारी कर दिया गया है। इसके ऊपर हम वीडियो बनाए थे और काफ़ी लोग वहाँ पे सिलेक्ट भी हुए हैं। और काफ़ी लोगों का comment आ रहा था जो लोग सिलेक्ट नहीं होते कि इसका सेकेंड merit list जारी किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा। तो इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बनाए थे और आपको बताए भी थे कि इसका सेकेंड merit list list जो है आपका हंड्रेड परसेंट आएगा और थर्ड लिस्ट भी यहाँ पे आ सकता है। तो फाइनली जो है आपका यहाँ पे इंतजार खत्म हो चुका है, सेकेंड merit list यहाँ पे जारी कर दिया गया है। और जितने भी कैंडिडेट हैं अपना नाम चेक किए हैं, फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं है, सेकंड लिस्ट में अगर आपका नाम नहीं आता है तो सबसे पहले आपको जो है Rejected list चेक करना है, कहीं आपका नाम रिजेक्ट तो नहीं हुआ होगा, उसका लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आपका परसेंटेज ठीक ठाक है तो अभी आगे और भी लिस्ट आ सकती है। तो चलिए हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताते हैं किस तरह से नाम चेक करना है, आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कब जाना है और आपको यहाँ पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगेगा, इसके बारे में हम एक सेपरेट अलग से वीडियो बना देंगे जो लोग सेलेक्ट हुए होंगे। तो सबसे पहले आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए एक फर्स्ट लिस्ट आया था और यहाँ पे एक और लिस्ट यहाँ पे जारी कर दिया गया है। सबसे पहले आपको सिंपल इसी पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। तो आगे बढ़ने से पहले एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग भी इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि यहाँ से railway apprentice, private apprentice से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन आपका मिस ना हो और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे इसका सेकेंड merit list जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई थी, यहाँ पे 2019 में निकाला गया था दिसंबर में, पूरे एक साल बाद यहाँ पे लिस्ट आया है, जो कि सोलह सौ सॉरी बारह सौ यहाँ पे सोलह पोस्ट वैकेंसी निकाला गया है। जो फर्स्ट लिस्ट आया है उसका भी लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं। देखिए जो सेकेंड लिस्ट जारी किया गया इसमें जो है टोटल कैंडिडेट जो है यहाँ पे पाँच सौ छियालीस कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं और जो फर्स्ट लिस्ट था उसमें यहाँ पे पाँच सौ छप्पन कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट किए गए थे। यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलने वाला है आप देख सकते हैं एक दिसंबर से लेकर के यहाँ पे चौबीस दिसंबर तक आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा। और जो आपका यहाँ पे एड्रेस देख सकते हैं, आपको इसी एड्रेस पे जा करके वेरिफिकेशन अपना कराना है। फर्स्ट जो लिस्ट आया उसमें आपका 24 से लेकर के 28 नवंबर तक डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन चलेगा। यहाँ पे आने के बाद से आपको बताया जा रहा है कि जो आपका जो कॉल लेटर है आपके रजिस्टर ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया गया है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट को कैंडिडेट के पास जो है यहाँ पे लिस्ट भेज दिया गया है। अभी जो ये आया इसका ही लिस्ट भेज दिया गया। लिस्ट सॉरी जो जो आपका कॉल लेटर है उसको यहाँ पे भेज दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा आपको एड्रेस वगैरह बताया गया है, जो ये लिस्ट निकाला गया आप देख सकते हैं ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बीस को ये निकाला गया, जो कि अभी तुरंत आया है वेबसाइट पे। यहाँ पे आने के बाद से देख सकते हैं यहाँ पे सीरियल नंबर दिया गया है, रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर दिया गया है, नाम दिया गया है, डेट ऑफ बर्थ और आप जो आपका ट्रेड है अप्रेंटिस सॉरी आईटीआई का दिया गया है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का डेट और टाइमिंग। जो फर्स्ट लिस्ट आया था कुछ इस तरीके से नहीं था, केवल आपका यहाँ पर रजिस्टर जो आईडी है वो दिया गया था, नाम दिया गया था और आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का डेट क्या है। यहाँ पे जो है आपका बहुत ही अच्छी तरीके से सब कुछ डिटेल में बता दिया गया है कि आपका डेट ऑफ बर्थ और ट्रेड भी दे दिया गया था। फर्स्ट वाले लिस्ट में काफ़ी लोग यहाँ पे कन्फ्यूज भी हो गए थे। तो आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च का एक ऑप्शन दिख रहा है, इसी में अपना जो है रजिस्टर आईडी नंबर जो दिया गया है एप्लीकेशन ऑनलाइन करते समय आपको मिला होगा तो उसको आपको डाल करके सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो टोटल आपका जो आपका नाम के सामने यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ, ट्रेड और आपका कब जाना है वेरिफिकेशन के लिए, टाइमिंग वगैरह सब कुछ दिख जाएगा। तो देख सकते हैं काफ़ी लंबा लिस्ट है जो कि टोटल यहाँ पे पाँच सौ छियालीस कैंडिडेट को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो लास्ट आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है यहाँ पे चौबीस तक यहाँ पे होगा। तो जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं तो इसके ऊपर हम एक अलग से वीडियो बना देंगे कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाना है, मेडिकल फॉर्मेट किस तरह से बनेगा और भी कुछ यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया गया तो जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी बताया गया है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।